नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम गुलदाउदी या chrysanthemum की ग्रोइंग सीखेंगे कि उसको कटिंग के द्वारा कैसे ग्रो करते हैं और वो भी नर्सरी तरीके से।
दोस्तों स्वागत है आपका आइडियाज़ विद RPS के एक नए एपिसोड में। यदि आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हमें इंस्टा पे फॉलो कीजिएगा नई नई अपडेट्स के लिए। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से जो है हम cuttings को लगाते हैं बहुत ही आसान तरीके से। हमको जो है पहले किसी मैच्योर प्लांट की एक से दो इंच लंबी कटिंग लेनी होती है, ठीक है। एक इंच की कटिंग भी लग जाती है, लेकिन नियर बाई दो इंच लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये देखिए यहाँ पर जो है मैं कटिंग ले रहा हूँ और कटिंग लेने के बाद हमारा पौधा जो है ख़राब नहीं होता। उसके बाद जहाँ से हमने कटिंग की है वहाँ से दो ब्रांचेस और निकलती हैं। तो हम अब की बार अगर चार कटिंग ले रहे हैं तो अगली बार हमको आठ कटिंग मिलेंगी उसमें से। तो अभी हमारे पास पूरा समय है, हम आराम से ग्रो कर सकते हैं। तो cuttings को लेने के बाद सबसे पहला काम क्या करना चाहिए, एक फंजीसाइड पाउडर लेना चाहिए, ठीक है। फंजीसाइड पाउडर कोई भी आप ले सकते हैं, मैं यहाँ पर साफ़ यूज़ कर रहा हूँ। और फंजीसाइड पाउडर दो ग्राम लेना है आपको और करीब ढाई सौ एम एल पानी में मिला लेना है उसको। और उसके बाद इन cuttings को उसके अंदर जो है डुबा देना है, ठीक है दोस्तों। इससे यदि कोई फंगस की समस्या हो रही होगी या कोई फंगस की समस्या है तो वो सब खत्म हो जाती है, ठीक है। ये ऑप्शनल है, आप कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। करेंगे तो ज़्यादा अच्छा आपका इससे रिजल्ट मिलता है और आपकी cuttings जो है अच्छी तरह ग्रो होती हैं। ये देखिए इनको पंद्रह मिनट के लिए डुबा के रखा है। पंद्रह मिनट तक डुबा के रखने के बाद अब मैं इन cuttings को निकाल रहा हूँ, ठीक है। और इन cuttings को निकालने के बाद इनको अब हमें लगाना रहेगा सॉइल में। तो दोस्तों इनको सॉइल में नहीं लगाएंगे, इसको लगाएंगे हम बालू में। जी हाँ दोस्तों, प्योर बालू है जिनको वॉश करके रखा हुआ है, अच्छी तरह से वॉश है। आप इस बालू की जगह पर आप रेत भी यूज़ कर सकते हैं, जो गंगा रेत आती है जो घरों में प्लास्टर में यूज़ होती है, उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये मैंने रूटिंग हार्मोन लिया हुआ है, ठीक है। रूटिंग हार्मोन लिया है और साथ में मैंने यहाँ पे शहद लिया हुआ है। इन दोनों का प्रयोग करके मैं आपको दिखाऊंगा कि ग्रोइंग कैसे करते हैं। सबसे पहले बालू को आपको मॉइस्ट कर लेना है। मॉइस्ट करने के बाद उसमें छोटे-छोटे जो है होल बना दीजिए, जिनके अंदर जो है cuttings को हम लगाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ पर एक चीज़ और ध्यान रखना है कि ज़्यादा गहरा पॉट का इस्तेमाल नहीं करना है आपको, ठीक है। पॉट की गहराई कम रखिएगा तो ही अच्छा रहेगा, क्योंकि ज़्यादा गहरा पॉट रहेगा तो उसमें पानी नीचे रुकने की समस्या रहेगी और हो सकता है कि आपकी कटिंग जो है फेल हो जाए रॉट हो करके। तो दोस्तों यहाँ पर हमने जो है होल्स कर लिए हैं। अब देखिए मैं इसमें शहद लगा रहा हूँ। रूटिंग हार्मोन की जगह मैं यहाँ पर शहद यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है दोस्तों। शहद का इस्तेमाल जो है हम रूटिंग हार्मोन की तरह कर सकते हैं। इसके अंदर बहुत सारे न्यूट्रिएंट्स भी होते हैं और ये एंटी फंगस का भी काम करता है। तो आपके लिए जो है ये बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, क्योंकि लगभग सभी घरों में जो है आज के समय में ये मिल जाता है शहद। तो और मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अगर ये आपके पास शहद भी ना हो और यदि आपके पास जो है रूटिंग हार्मोन ना हो तो आप चाहें तो इसमें जो है
एलोवेरा भी लगा सकते हैं, एलोवेरा का जो जूस आता है ना उसका भी प्रयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर अब मैं जो हूँ रूटिंग हार्मोन का यूज़ कर रहा हूँ, रूटिंग हार्मोन पाउडर है, ठीक है। क्योंकि हमारी जो cuttings थी वो अभी भी गीली हैं तो उसमें आराम से जो है पाउडर लग जा रहा है। और इसके बाद यदि आप लगाना चाहते हैं तो लगाने के बाद आप थोड़ा सा पानी मिला करके उसमें भी जोड़ करके आप लगा सकते हैं। और देखिए यहाँ पर कुछ cuttings को मैं बिना जो है रूटिंग हार्मोन के भी लगा रहा हूँ, ठीक है, दिखाने के लिए कि सक्सेस रेट क्या रहता है। तो ये cuttings मैंने यहाँ पर लगा दी हैं और लगाने के बाद जो है इन cuttings को छाया में रखना है, ठीक है। और इनमें जो है हर दूसरे दिन जो है पानी का स्प्रे करना है, ठीक है। इससे जो है इसकी सॉइल ड्राई नहीं होगी और इसमें जो है ज़्यादा पानी नहीं देना। ज़्यादा पानी देने से आपकी जो सॉइल रहेगी, जो भी आपका सैंड रहेगा, उसमें ज़्यादा पानी रहने से आपकी cuttings जो है रॉट हो सकती हैं और आपकी जो प्रोजेक्ट है वो फेल हो सकता है। तो इसलिए मैं आपसे निवेदन करूंगा कि इसको छाया में ही रखिएगा और इसमें जो है पानी का स्प्रे हर तीसरे दिन पानी का स्प्रे करते रहिएगा। अब सात दिन बाद हम इसका रिज़ल्ट देखेंगे। दोस्तों ये सात दिन बाद का रिज़ल्ट है। हमारी सारी की सारी cuttings अभी भी एकदम हरी भरी हैं और अब समय आ गया है देखने के लिए कि इनमें क्या ग्रोथ हो रही है। तो आइए मैं इनमें से कुछ cuttings को निकाल करके देखता हूँ। ये देखिए सामने आ, कुछ हल्की फुल्की जो है रूट्स आई हुई हैं, ठीक है, आपको दिख रहा होगा। ये देखिए थोड़ी बहुत रूट्स जो है इसमें से आ चुकी हैं। और ये हमने जो है शहद लगाया था, शहद लगाने के बाद की जो cuttings थी उनका है। और अभी मैं आपको रूटिंग हार्मोन वाला भी दिखाता हूँ निकाल करके, ठीक है। रूटिंग हार्मोन लगाया था, ये देखिए इनमें भी शहद लगाया था, इसमें भी देखिए हल्की फुल्की cuttings ही आई हुई हैं, ठीक है। देखिए मैं आपको शहद वाले पहले निकाल के दिखाता हूँ। ये देखिए हल्की फुल्की cuttings में जो है रूट्स आई हुई हैं। तो ये तो रिज़ल्ट रहा हमारा जो है शहद का। और अब दिखाता हूँ आपको रूटिंग हार्मोन का रिज़ल्ट। ये देखिए रूटिंग हार्मोन का रिज़ल्ट कितना बढ़िया आया हुआ है, ठीक है। देखिए बहुत ही बढ़िया जो है, बहुत ही जल्दी जो है रिज़ल्ट आया है। तो रूटिंग हार्मोन में जो है रिज़ल्ट जल्दी मिलता है आपको और शहद में थोड़ा सा लेट मिलता है रिज़ल्ट। और यदि आपने जो है कोई रूटिंग हार्मोन का यूज़ नहीं किया है तो भी जो है आपको रिज़ल्ट थोड़ा सा लेट मिलता है, लेकिन अच्छा मिलता है। ये देखिए ये रूटिंग हार्मोन के कारण जो है इसका कितना अच्छा जो है इसमें से रूट सिस्टम बना हुआ है। ये तो रहा रिज़ल्ट हमारा। अब मैं आपको बताता हूँ कि इसको आगे के लिए कैसे प्रोसेस करना है। तो सबसे पहले चीज़ जो है आपको ध्यान रखना है, जैसे नर्सरी में आप लेने जाते हैं तो ये छोटी सी जो है एक जो गमला होता है, छोटा सा जो गमला होता है, बटन गमला, उसके अंदर आपको लगा हुआ मिलता है। तो किस तरह से करते हैं, तो इसको जो है डायरेक्ट इसमें रख देते हैं और इसमें जो है टेन परसेंट कंपोस्ट और बाकी जो है सॉइल मिला करके उस मिट्टी में इसको लगा देते हैं, ठीक है दोस्तों। क्योंकि ये इसमें से पानी जल्दी ड्राई नहीं होगा और मॉइस्चर जल्दी ड्राई नहीं होगा और ये जो है हेल्दी बना रहेगा। आपकी कुरियर में जितना दिन आपके पास पहुंचने में लगता है उतने दिन तक ये प्लांट आपका हेल्दी रहेगा। तो ये तो एक तरीका हो गया नर्सरी वालों के लिए कि नर्सरी वाले किस तरह से इसको रेडी करते हैं ट्रांसपोर्टेशन में आसानी रहने के लिए। और बाकी आपको क्या करना है कि आपको जो है थर्टी परसेंट कंपोस्ट और 70 परसेंट सॉइल मिला करके उस मिक्स में जो है इसको लगा देना है। ठीक है दोस्तों, इसको कभी भी गलती से बड़े गमले में मत लगाइएगा, क्योंकि बड़े गमले में लगाएंगे तो आपका पौधा जो है रॉट हो सकता है और अच्छी ग्रोथ नहीं मिलेगी। आप अपने पौधों को जो है इस तरह से तैयार कर लीजिए, ठीक है। इस तरह से तैयार करके जो भी आपके लिए सुटेबल चीज़ हो उसमें जो है आप इसको तैयार कर लीजिए। और आगे का प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से इसको जो है हज़ारों फूल किस तरह से लिए जाते हैं, हज़ारों हज़ार फूल जो लिए जाते हैं, आप देखते होंगे नर्सरी में पूरा फूलों से भरा रहता है, वो तरीका कैसे होता है, उसको क्या किया जाता है, सब कुछ मैं आपको बताऊँगा आगे की वीडियोज़ में। तो अभी जो है इस वीडियो में इतना ही आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही था, फिर मिलते हैं किसी नए वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा यदि आपकी कोई सुझाव या शिकायत हो तो।